Hello students, आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे मैपिंग्स और ट्रांस्फर्मेशन इन कॉंपलेक्स प्लेन मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि मैपिंग होती क्या है कॉंपलेक्स प्लेन में इस वीडियो में मैं आपको conformal भी कराऊँगा और इससे related एक numerical भी कराऊँगा bilinear आपकी थोड़ी सी लेंदी है तो यह आगे के वीडियो में cover होगी जिसके लिए इसके दो वीडियो रहेंगे क्योंकि इसमें जो numerical से जाधा तर आपके bilinear से आते हैं बट आपको basic concept तभी समझाएगा बेस आपका तभी बनेगा जब आप यह वीडियो देखके और बेस पूरा समझेंगे conformal और basic mapping का वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आपसे एक request है कि आप चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें description box में जाकर आप बाकी के वीडियो को चेक कर सकते हैं playlist में जाकर आप बाकी के जो subjects हैं उनके वीडियो भी चेक कर सकते हैं वीडियो को like जरूर करें, share करें और अपना valuable feedback हमें comment के द्वारा पताएं अब वीडियो स्टार्ट करते हैं so mapping आप समझ यह मान लीजिए real variables में आपको पता है y equal to fx होता है यह represent करता है correspondence between the points on x-axis and y-axis ठीक है तो अगर मैं इन points को plot करूँ और join करूँ एक smooth curve बना सकता हूँ मान लीजिए इस तरह से मेरा कोई भी curve आ गया है यह मेरी x-axis यह मेरी y-axis तो यह real के लिए हैं but complex variables में आप क्या है 4D paper तो use कर नहीं सकते क्योंकि वहाँ पर आपके पास four variables हैं एक x है एक y है एक u है एक v है तो because चार variables हैं तो आप 4D paper यूज नहीं कर सकते हैं तो आपको कुछ और technique लगानी थी ताकि आप इसको graphically represent कर सकें जो आपके complex function है उनको आपको represent करना है उसके लिए मैं क्या करता हूँ एक technique लगाता हूँ मैं क्या बोलता हूँ कि plane मेरा शो करेगा u plus iv ठीक है और mapping में करूंगा w will be a function of fz so इससे होगा क्या we can establish a correspondence between the points on z plane and w plane with the help of this equation u plus iv मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि w is equal to function of x plus i y ठीक है तो इस तरह से मैं इक relation establish कर सकता हूँ अब इस relation को establishment को हम बोलते हैं this establishment of relation is called mapping mapping बोलो या फिर transformation बोले ठीक है इससे क्या होता है मैं आपको बताता हूँ अब graphically समझिए यह मेरा v और यह मेरा u ठीक है तो x y वाले को v u में कर दिया अब यहां पर अगर एक point z है तो इस point की corresponding image मेरी हमेशा यहां पर w के रोप में मुझे मिलेगी मतलब मैं इसको इस तरह map कर सकता हूँ कि बेरा अगर एक point w यहां पर है तो इधर से मैं उसको mapping करके अपने equation से देख सकता हूँ या फिर अगर z में एक z1 है तो इसकी एक image यहां पर w1 बन रही होगी होगी एक point अगर z3 है तो उसकी एक image यहां पर w3 बन रही होगी तो इस तरह से मैं mapping करता हूँ points की उसके लिए मुझे यह basic आना चाहिए अब इसमें दो type की mapping होती है एक conformal mapping और एक आपकी bilator तो मैं आपको अभी conformal सिखा देता हूँ सब्सक्राइब की जो में लाइन है वह यह इस सेंस ऑफ रोटेशन इस प्रिजर्व है क्या यह आपको बताता हूँ मान लीजिए मेरे पास xy axis और एक z plane है ठीक है तो z plane में मेरे दो curves है एक यह curve है मान लीजिए एक यह curve है ठीक है एक यह curve जा रहा है अब आप देख रहे हैं z plane में यह दोनों curve intersect कर रहे है at this point मैं कहता हूँ z naught ठीक है तो यह कहता है let two curves c1 and c2 ठीक है c1 एक curve यह हो गया c2 यह curve हो गया intersect in z plane at a point z equal to z naught at an angle alpha alpha से मतलब यह अगर देखूं तो इस तरह से यहाँ पर जा रहा है alpha और यह अगर देखूं तो इसका जा tangent डालू कर पर तो यह यह यहाँ पर जा रहा है alpha ठीक है alpha 1 alpha 2 अब यह कहता है if there corresponding images c1 dash and c2 dash in w plane intersect at point w naught मतलब मैंने बताया था आपको जैसा z होगा image उसकी u v तो c1 के हर point के लिए एक c1 point यहाँ भी मिलेगा मालो यह point था इसके लिए कहीं भी एक point यहाँ मिलेगा तो इसका कहना यह है कि जैसा यह curve था ऐसा ही curve अगर इधर बन रहा होगा बिल्कुल ऐसे मान लीजिए और जो sense of rotation जो यह point है यहाँ पर जो आएगा w naught ठीक है z naught का map होके w naught आ गया अगर जो है sense of rotation preserve है if the sense of rotation is preserved then mapping is set to be conformal मतलब अब जो यहाँ पर इसके angles बनेंगे मान लो यह beta 1 और यहाँ पर signals अगर same आ रहे हैं तो मेरी जो mapping है वो conformal है तो इस तरह से आपकी conformal होती है समझने वाली बात यही है मान लीजिए दो कर्व थे दो कर्व यहाँ भी थे इस curve का यह बना c1 dash इस curve का यह c2 dash बना इन दोनों का जो intersection point है वहाँ से tangent डालके देखा तो अगर sense of rotation preserve है तो conformal mapping है नहीं तो नहीं है अब इसका मैं question करके दिखाऊंगा आपको तो थोड़ा से समझ आएगा कि किस तरह से conformal mapping होती है इसके question आने के chances काफी कम रहते हैं बट आपको फिर भी concept सीखना है question पूरा एक चीज सीखनी है तो आप उसका numerical नहीं सीखेंगे तब तक वो अदूरा है so मेरा numerical है discuss the conformal mapping w is equal to z square अब ये question में exam में नहीं आएंगे conformal mapping के because उसके लिए आपको graph की जरूवत होती है graph paper की कैसे होती है जब मैं solve करूँगा आपको समझ आ जाएगा but concept समझने के लिए आप प्लीज इसे देखें और समझे कि होता कहें तब ही आपको depth में बता लगेगी कि mapping क्या हो रही है अब देखिए w is equal to z square है तो w is equal to u plus iv और z है मेरा x plus i y का whole square ठीक है अब इसको और देखूं तो मैं इसको जब खोलूंगा और तो u के साथ जो खाली इसका part होगा u will be equal to x square minus y square और imaginary part v के साथ चला जाएगा जो की आएगा 2xy ठीक है अब conformal wrapping में मुझे क्या करना है मुझे अब graph draw करना है graph draw कैसे करना है मैं बताता हूँ यह x यह y है ठीक है तो सबसे पहले मैं देखूंगा एक equation में पास यह है एक equation में पास यह है तो u की अलग-अलग values डालू और plot करूं इस curve को जैसे u की value 1 डालू और plot किया यह curve तो यह curve बनेगा उसको plot करना है अलग-अलग values डाल के कैसा बनेगा फिर एक और value में डाल देता हूँ तो मानलो 4 डाल लेता हूँ value ठीक है यू की value डाल लिए तो यह एक यह curve बन गया दो curve बना लिए अब इसके curve मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह बनेंगे सीधे आपको बता लेता हूँ curve कुछ इस तरह आपके बनेंगे यह आपने values डाल के plot कर लिए दोर करो similarly मैं क्या करूँगा v के लिए देखूँगा v equal to xy है v की अलग-अलग values डालूँगा कोई भी value आप चूज कर सकते हैं मैं यहाँ पर value v के लिए लेता हूँ एक 2 ले लेता हूँ एक यहाँ पर 4 ले लेता हूँ ठीक है तो उसके आप जब graph बनाएंगे जब आप इसके curve ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरह से curve बन रहा है आपका इस तरह से curve बन रहा है आपका इस ठीक है आपका एक्स स्कूरर मैं य स्कूरर इकल टू इकल टू 4 यह है आपका एक्स वाइ इकल टू एक्स वाइ इकल टू इकल टू यह आपको करना पड़ेगा इसलिए एक्जाम में question नहीं आएगा क्योंकि इतना आपसे labor नहीं करवाएंगे आपको जरुवत पड़ेगी इसको करने लिए बट अब हो क्या रहा है इसमें मैं देखूंगा कि यहां पर मेरा यह जो ग्राफ है यह है एक मेरा अलगी पूरा इंट्रसेक्ट कर रहा है अब मैंने जो अलग-अलग values डाली है वह मैं चेट करूंगा यूवी plane में डालके यूवी plane मैंने आपको पताया था यूवी मैंने क्या values डाली है 1 और 4 यू की values ठीक है तो यू की values हो गहीं वन और यू की मानलो 4 value यहां पर वी की value 2 और 4 तो यह 2 तो यह 4 अब आप देखो कि यह जो point है यह यहां map हो गया यह point यहां map हो गया यह यहां पर और यह यहां पर यह होती है mapping आपकी कि आपका कोई point है वो आपका जो xy है z domain है वहां से आपका w में map मैंने कर दिया तो इस तरह से आपका mapping होती है v equal to 4 v equal to 4 v equal to 2 अब इसने बोला था conformal mapping discuss कीजिए तो हमने बना दी पूरी discuss कर दी तो इसमें हम लोग क्या कह सकते हैं कि माली जी एक flow of channel है that is bounded by hyperbolas ठीक है xy equal to 1 xy equal to 2 ठीक है transform कर सकते हैं उसको between straight lines u equal to 1 u equal to 2 ठीक है मैंने एक system of hyperbolas को transform कर दिया एक system of straight lines में तो यह फायदा है अगर मैं आगे कभी higher studies के लिए जाओंगा या फिर आगे कभी मुझे जरुवत पढ़ती है कहीं ऐसी चीज में research में या कहीं पर जहां मुझे ऐसे problem को deal करने में मुश्किल हो रही है तो मैं उस problem को इस problem में change करके complex में फिर इसको easily solve कर सकता हूं तो यह आपका use है mapping का I hope आपको यह video समझ आया हो